सो हेलो गाईज कैसे आप से भी लोगे बढ़ फिर सब से भी लोगे थे मेरे के नए वीडियो में आठ मैं आप लोगे दिखाने वालों फुल अपग्रेड़ेट सिटी जी हां गाइज इस सिटी में आप लोगे को बहुत सारी चीजे देखने को मिल जागी लाइक पुलिस टे अब तक वीडियो को लाइक नहीं करें तो लाइक कर दो तो चलो गया जिल वीडियो को स्टाथ करते हैं हाँ तो सबसे पहले आप लोगो घर से बाहर निकलना है एंड यह जो पुलिस टेशन वाला रोड है उस साइड आप लोगो चलते जाना है जैसे ही आप लोग थोड़ क्या ही प्रॉप से से मस्त स्वास्तिक बनाये गये और राइक शैड बनाये गया है गाई बहुत ही संदर हो और यह जो बीच में देख रहा हो गाई यह गनेजी का मूर्ति एंड इसके अंदर यह स्थाप लोग यह जो गेर देख रहे हो इसको ओपन कर सकते हो तो सबसे पह करना हूं पहले mode को on कर देना है और यह जो गेट दिख रहे हो ना इसको प्रेसे क्लिक करके थोड़ा ऐसे कर देने है फिर मूप पर क्लिक करके यह जो वाई बटन ने शये हाँ वाई बटन पर click करना है यह देखो गाइस यह धीरे धीरे भाई इतना मस्त मूर्ति बना दिया बहुत ही आड है इसमें और अलग अलग चीज़ हो तो भाई क्या ही खतरनाक मुर्ति बनता इतना भी बहुत ही काफी आप लोग को कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर से बता हाथ तो अब मैं आप लोग को दिखाने वालों स्टार्टिंग स क्या कैस में बनाए गया है तो सबसे आप लोग देखो गया है घर की पीछे इतने सारे बिल्डिंग्स लगा दिये जो कि घर को काफी फूल लुक दे रहा है फिर जैसे आप लोग घर से बाहर निकलो गए यह देखो गया है यह एक टाप का ब्रीज है एंड इसमें दो सीट है मतलब आप लोग इस ब्रीज से चाहो तो सीधा वहां तक तो सीटी पास जा सकते हो एंड आप लोग जैसे ही रोड के पास हो गए गया है यह देखो रोड में मतलब यह बीच में यह लगा दिया गया है ताकि एक अपना गारी उदर से गया है और दूसरा गारी इधर से ह अपनों को अलग-अलग बात दिया जो कि अच्छा है एंड यहां पर थोड़ा सा खाली छोड दिया गया है ताकि जो मोटर साइकल वाले वह इधर से गया है अपन इजली निकल एंड यह देखो गाई यह क्या लिखा हुए अभी तक मेरे को समझ में नहीं आया यह लिखा ह है भाई सहाब मस्तेरी सभी में एक ही तरह के बिल्दिंग नहीं अलग-अलग बिल्दिंग है प्ट बहुत ही मस्त लग रहा है ऐसा लग रहा थी जैसे आप लोग घर से थोड़ा लेप से जाओगे एंड इधर देखो गाई यह जो देख पार रहो ना एक निट हाँ यह ज चाहो तो सीधा उस सिटी में जा भी सकते हो एंड इक बार आगे देखो गाई वो जो चॉक जैसा बना हुए जहां से हम लोग पुलिस स्टेशन जा सकते हो वहां पर कुछ अलगी अफ्ट कर दिया गया है हां तो गाईस ब्रीज से जैसे ही आप लोग राइट से जाओगे तो इधर क्या मिलने वाले है अभी मेरे कोई खुद नहीं पता कि इधर क्या है तो यहां पर भी एक ब्रीज बनाएगे है और यहां पर एक बड़ा सा बिल्दिंग है और उधर भी है और वो जो देख रहो ना पीछे वो एक तरह का बस स्टेशन बोल सकते है कार चलो तो इसको भी हम लोग कंपलीट करते है बस स्टार्टिंग में फेल हो गया चोड़ो कोई ना यह क्या है गाइस कॉमेंट करके बता जल्दी वैसे मेरी सब शेल लग रहा कि यह बस स्टेशन है साहई से हाँ इसको बस स्टेशन ही बोल सकते बट कंपार्म नहीं बोल सकत है यहाँ अपर जो भी खूबने आएंगे इत लिए बाए इस प्रिज जैसां बना दा सबेत जो की पहां से अहीं वह घ just करो नकरख जाएंगे साहरा. एक mínimo tul疑 सी मिनटelaar मेरे आझे ॅपार जैट पैग भी तो मैं सीधा सकता हूं ओके काई तो यह देखो लिट्रली क्या ही मस्त बनाया गया है इदर दो बिल्दिक्स इन हमें कर दिया गया हैं यह देखो गाई क्या ही खता नाग बनाया गया है और यहाँ पर भी एक building है जो कि connect किया गया है यहाँ से और यहाँ पर एक left side रहते है एक right side रहते है तो सबसे फ़ले हम लोग चलेंगे right side में और देखेंगे कि इधर क्या क्या बनाया गया है ओके guys तो अभी हम लोग right side में आ चुगे ताकि देखने में और ही मस्त लगे ओके तो अभी हम लोग left side आ चुके and left side में कुछ भी नहीं है एक इधर रस्त है जो कि बस नीचे जाते चलो तो ऊपर तो मैंने सभी चीज़ देख लिया तो यहाँ सभी सीधा हम लोग नीचे जलते हैं ताकि जहां से आप लोग जहां मन करें वहां जा सकते हो पेट्रोल पंप के पास देखने कि वहां पर क्या है तो अभी हम लोग पेट्रोल पंप के पास आ चुके and इधर देखो यह क्या है रहे यह साथ से एक और पुलिस स्टेशन ही इसको बोल सकते है यह बर्ट अभी मेरे को पता ही नहीं कि यह है क्या and यहां से देखो यहां से भी आप लोग सीधा प्रीस पर आ सकते हो यहां पर यहां पर रहा गया फिर यहां से अजाओगे तो फिर अश्टार्टिव पर यह ब्रीजी आ कनेक्टेट and यह देखो गाइज यहां इसको छोड़ के उदी है इसको भी इस तरह से करना चाहिए पर इसको अधर से पर जला बंदा सीधा निचे and यह देखो गाइज यह बनाया होता है जो भी रायात्री है उसको आराम करने के लिए बनाया गया है सीधा चलते है ट्रेन स्टेशन के पास and यह क्या है रही यह तो ट्रेन स्टेशन को अंडरग्रॉन थोड़ा सा बना दिया है मतलब ट्रेन नीचे से जाएगी and जो भी गारी वारी है वो ऊपर से जाएगी मस्त है वाई अब लोग फाइनल चीज दिखाने वाले जो कि बहुत ही मस्त है हमारे जो घर है वो दोनों एक में connected है और सबसे पहले आप लोग यह देख लोगा है यह एक bus station जो की इस city में बनाया गहा है इस city के जितने भी bus है यहाहीं पर आके park होते हैं इस side काफी सारे buildings बनाया गहा है यह छोटा सा station है railway station बनाया गहा है city से ऊपर आ तो चुके बट ऊपर कुछ खास है नहीं यहां से हम लोग उस साइट थोड़ा खुला view ले सकते हैं इस side तो पैक है यहां पर थोड़ा सा खुला हुआ है और यहां पर फिर यह एक city है और उदर आराम से मतलब जो दर जो गेट दिख रहे ना वो कुछ भी नहीं बस गलती सो इसको बना दिया गया वो अलग बात है और यह देखो यहां पर कुछ चौक जैसा बनाया गया और यह देखो गाई यह है अपना main gate इसके जैसे अंदर जाओगे आप लोगो एक और gate का दर्शन होगा इसके अंदर है अपना भूला बाबा का मंदीर तो चलो गाइज अभी हम लोग चलते हैं इसके अंदर यह देखो अश्टार्टिंग एरिया बहले देख लो यह चतवत बनाए गया है इधर यहां पर हवन कर सकते हैं यह हवन करने का जगए हम लोग उपर नहीं जाएंगे इसके अंदर जाने के लिए आप लोग को लाइन में लगना होगा और यह अपना लाइन एरिया मतलब कोई भी मंदीर में लाइन होता है वैसे है इसमें बनाए गया है यहां से आप लोग इस साइड जाने है फिर आप लोग को लेव्ट राइट लेव्ट राइट करकर के आगे जाने है हां तो गई अभी में लेव्ट राइट लेव्ट राइट करकर के इतना दुरा चुका है यह दोगो थोड़ा सा सामने यह अपना सिव जी का मुर्थी एंड यह कै यह भी जाद से अभी में ऊपर क्यों आ गया यह भी मुर्थी है बट समझ नहीं आ रहा है इसमें कुछ ज्यादा यह सब प्रॉप्स नहीं है ना तो उतना खास समझ में नहीं आता है बट यह तो फु है तो जैसे किसी नेक्स्ट वीडू में तब तक के लिए बागा बाइ